हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश कुमार महतो और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में welcome है। यहाँ हम कल क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स में चैप्टर वन जिसका नाम था इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, उसका मैंने कल आपको सारा M V V I question मैंने बता दिया था, जिसमें मैं टोटल बारह क्वेश्चन मैंने बताया था जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। और आज मैं चैप्टर टू जिसका नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पोटेंशियल एंड Capacitance का वीडियो लेकर आया हूँ क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में, ठीक है। ये M V V I question का और जो भी क्वेश्चन रहेगा इस चैप्टर से, इस टोटल टेन क्वेश्चन के अलावा और कोई भी क्वेश्चन नहीं रहेगा, ठीक है। जो भी क्वेश्चन रहेगा यही दस क्वेश्चन के अंदर से आएगा, कोई बाहर से नहीं रहेगा। तो आप इन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जानना है कि क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके सारे क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि डिफाइन करने बोल रहा है इलेक्ट्रो, डिफाइन करने बोल रहा है कि डिफाइन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को डिफाइन करना है, उसका डिफिनेशन लिखना है, उसका एसआई यूनिट लिखना है, उसका फॉर्मूला लिखना है, उसका डायमेंशन फॉर्मूला लिखना है, ठीक है। और कैसा क्वांटिटी है वो भी लिख देना है। उसके बाद इसका एसआई यूनिट लिख देना है, यहाँ पर अलग से पूछ दिया है। तो इस क्वेश्चन को आपको बढ़िया से रिवीजन कर लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन में है कि derive an expression for the electric potential at a point along the axial line of a short electric dipole, यानी एक इलेक्ट्रिक डायपोल के कारण आपको एक्सियल लाइन में इलेक्ट्रिक डायपोल के कारण, इलेक्ट्रिक डायपोल के कारण, इलेक्ट्रिक डायप थोड़ा सा देखिए ये माइनस की होता है, ये प्लस की होता है, तो इस तरह से इलेक्ट्रिक डायपोल बनता है जिसका लेंथ टू एल होता है। तो एक इलेक्ट्रिक डायपोल के कारण आपको एक्सियल लाइन में, ये वाला एक्सियल लाइन में ही आपको क्या निकालना है, पोटेंशियल निकालना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का वैल्यू निकालना है एट ए पॉइंट, कोई भी एक पॉइंट पी पर आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का वैल्यू निकालना है। तो इसका डेरिवेशन आपको कर देना है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको रिवीजन कर लेना है। अगला क्वेश्चन है कि find the expression for electric potential due to an electric dipole at any point. किसी भी पॉइंट पर, ना आपको एक्सियल लाइन में लेना है, ना आपको इक्वाटोरियल लाइन में लेना है, आपको एनी पॉइंट में पूछा, यानी एक्सियल और इक्वाटोरियल के एकदम थोड़ा साइड में लेना है, यानी यहाँ से आपको निकालना है, क्या निकालना है, एट ए पॉइंट पी पर हमको क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डेरिवेशन करना है, ठीक है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का एक्सप्रेशन निकालना है at a point, at any point, ठीक है। इसको भी बढ़िया से आपको रिवीजन कर लेना है। अगला क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है कि what is equipotential surface, equipotential surface का आपको डिफिनेशन पूछ सकता है, और write any two properties of it, और इक्वी पोटेंशियल सरफेस का कोई भी आपको दो प्रॉपर्टी लिख देना है, ठीक है। इसमें आपको ढाई नंबर मिल जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखिए, ये सारे क्वेश्चन जो है ना आपको कम से कम तीन से चार बार तो जरूर रिवीजन कर लेना है, ठीक है। लिख लिख के, ज़्यादातर लिख लिख के आपको रिवीजन करना है, क्योंकि आपको एग्जाम में तो लिखना ही होता है ना, थोड़ी याद सुनाना होता है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप लिखेंगे उतना ज़्यादा आपका प्रैक्टिस होगा, और जितना और उतना ही अच्छा से आप वहाँ एग्जामिनेशन सेंटर में लिख सकते हैं, ठीक है। तो कितना बार रिवीजन करना है, कम से कम तीन से चार बार एक क्वेश्चन को रिवीजन करना है, ठीक है। तो हम लोग अगला क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। तो find the expression for electric potential energy, यानी आपको यू का एक्सप्रेशन निकालना है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का of a system of two point charge. किसी भी दो पॉइंट चार्ज के बीच में आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू निकालना है, ठीक है, यानी उसका एक्सप्रेशन निकालना है, ठीक है, इसको भी रिवीजन कर लेना है बढ़िया से। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि define the term conductor and insulator, ये आपको ढाई नंबर में पूछ सकता है, ठीक है, ठीक है, जिसमें आपको कंडक्टर और इंसुलेटर का डिफाइन कर देना है, यानी उसका डिफिनेशन लिख देना है और दो चार को आपको उदाहरण लिख देना है, ठीक है, एग्जाम्पल दे देना है, बस आपका इतना काफ़ी रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि find the expression for capacitance of a parallel plate capacitor. Parallel plate capacitor का आपको क्या निकालना है, कैपेसिटेंस का एक्सप्रेशन निकालना है, ठीक है, तो इसको भी आपको रिवीजन कर लेना है। अगला क्वेश्चन है कि what is series combination of capacitor, capacitor का सीरीज कॉम्बिनेशन निकालना है और इसके लिए आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस के लिए आपको find the equivalent capacitance of it, यानी इस सीरीज कॉम्बिनेशन का आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का भी एक्सप्रेशन निकालना है, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन का पहले डेफिनेशन लिख देना है और इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का आपको एक्सप्रेशन निकाल कर दिखा देना है, ठीक है, डेरिवेशन कर देना है। तो ये सारे क्वेश्चन में आपको इस पैटर्न के अनुसार आपको कम से कम कितना नंबर मिलेगा, कम से कम पाँच नंबर मिलेगा, ठीक है, इन सारे क्वेश्चन को रिवीजन करने पर। डिराइव एन एक्सप्रेशन, या फिर देखिए, या फिर एक ही क्वेश्चन में आपका टोटल तीन क्वेश्चन मिलाकर दे सकता है, ठीक है, एक ही क्वेश्चन में टोटल तीन क्वेश्चन मिलाकर दे सकता है। तो इस तरह से आपको प-, यहाँ पर दस को दसों क्वेश्चन को आपको रट लेना है, ठीक है, काफ़ी कम है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी थोड़ा देख लेते हैं, नाइन नंबर के derive an expression for the energy stored in the capacitor. Capacitor में एनर्जी स्टोर्ड का फॉर्मूला होता है ना, उसको आपको डेरिवेट करके निकालना है, ठीक है, उसको भी आपको रिवीजन कर लेना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, इसको तो खास करके रिवीजन करना है, ठीक है। जहाँ पर आपका था यू आता था, यू बराबर हाफ सी वी स्क्वायर आता था, वो वाला फॉर्मूला को डिराइव करना है, ठीक है, इसको भी रिवीजन कर लेना। और लास्ट और आखिरी क्वेश्चन क्या है, what is energy density. Energy density का आपको डेफिनेशन लिख देना है और find the expression for energy density of a parallel plate capacitor, कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के एनर्जी डेंसिटी का आपको एक्सप्रेशन निकाल कर दिखा देना है, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन अगर आप इस चैप्टर से कर लेंगे, चैप्टर टू से, तो इससे एक भी क्वेश्चन आपको बाहर नहीं रहे-, रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो जानते हैं कि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो अगर आपको मेरा ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको अच्छा लगा, ठीक है, तो आप हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दें और यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो बस अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।